या तो प्रधानमंत्री को आकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए और उनको यह कहा जाना चाहिए, आज से यह अशोक स्तंभ नहीं है, अशोक का नाम हटाए और यह स्तंभ नरेंद्र मोदी स्तंभ है। आज से हमारे इन शेरों के मैं देता हूं, इसके क्या संदेश होंगे। आक्रामकता का देना चाहते हैं, अग्रेशन का देना चाहते हैं, हिंसा का देना चाहते हैं, आकर के बताएं। आज से जो पीढ़ी आने आने वाली जो आएगी वो एक्सेप्ट कर लेगी उसको। नए भारत की नई तस्वीर यह है कि आप किसी को खा जाओगे, आप 24 घंटे इस मुद्रा में रहोगे कि सामने वाला देखे और डर जाए। यह है नए भारत की तस्वीर। अगर वो मूर्ति छोटी होती तो जिस तरीके से प्रधानमंत्री भाव भंगिमा देकर के अपनी फोटो खिंचा रहे थे, प्रधानमंत्री की उससे वो जो फोटो आती है और उसकी नीची आती, वो तो पहुंच नहीं सके, उनके वश में नहीं था ये अपने आप को लंबा करना। सिर्फ अपनी फोटो खिंचवाने के लिए, अपने आप को चर्चा में लाने के लिए आपने उसके आकार को बदला सो तो बदला ही, आपने पूरी प्रक्रियाओं को ताक पर रख करके आपने लोकतंत्र को धूमिल करने का प्रयास किया। कोई तो यह कह रहा है कि जो लोग सवाल खड़ा कर रहे हैं उनके लिए तो शालीन शेर चाहिए थे ताकि उनको जन, जानवर बनाया जा सकता, पालतू जानवर। इससे पहले क्या भारतीय जनता पार्टी ने सात साल तक हमारे अशोक स्तंभ के ऊपर बने हुए शेरों को पालतू जानवर बना कर रखा था? क्या तुम यह कहना चाहते हो?
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रिया और आप देख रहे हैं DS4 news. अशोक स्तंभ को लेकर जहां पर सियासी गलियारों में लगातार अफरा तफरी मची हुई है, उसी बीच फिल्मी हस्तियों ने भी उसमें टांग जरूर घुसा दी है। लेकिन अभी जिस तरीके से देखा जा रहा है कि कांग्रेस का भी आरोप उसके ऊपर लगाया गया कि अशोक स्तंभ में परिवर्तन किया गया है, काफ़ी सारे जो सवालात हैं वो खड़े हो रहे हैं। अभी हमारे साथ में यहाँ पर तिवारी जी मौजूद हैं। सबसे पहले तिवारी जी, आप काशी से बहुत ज़्यादा लगाव रखते हैं, तो आप जानते ही होंगे कि कैसे अशोक स्तंभ में कहा जा रहा है कि जो तस्वीर वहाँ पर देखी जा रही है वो यहाँ के अशोक स्तंभ से बिल्कुल ही अलग है। क्या आप इससे सहमत हैं?
देखिए, आज अशोक स्तंभ के ऊपर जो तमाम सवाल पूछे जा रहे हैं और उन सवालों को सिर्फ एक जगह सीमित कर दिया जा रहा है, कहा जा रहा है कि एक तबका सवाल पूछ रहा है। मैं आपको बता दूं, आज पूरा देश सवाल पूछ रहा है। पूरा देश इसलिए सवाल पूछ रहा है क्योंकि सिर्फ अशोक स्तंभ की चर्चा की बात नहीं है, ये बात गौतम बुद्ध से शुरू होती है और बनारस इसलिए खास हो जाता है क्योंकि सारनाथ बगल में है। सबसे पहला महात्मा गौतम बुद्ध ने उपदेश अपना वहीं दिया। उस अशोक स्तंभ में जो चारों शेर हैं, उसमें जो वृषभ है, उसमें जो अश्व है, उसमें जो बत्तीस तिलियों का चक्र है, इनका सबका एक अपना अलग मतलब है। अगर उसमें थोड़ा सा भी परिवर्तन कर दिया जाए तो सबके मतलब अपने आप पूरी तरीके से बदल जाते हैं। आप जब घर मकान बनाते हो, घर मकान वास्तु के हिसाब से बनाया जाता है। अगर वास्तु ठीक नहीं बैठता तो आप एक ईंट भी बाहर नहीं निकालते हो। ठीक उसी तरीके से इस अशोक स्तंभ में जितनी भी चीजें डिजाइन की गई, आज से नहीं, आप सन 1860 से उठा करके देख लीजिए, हमारा देश आजाद हुआ, संविधान अंगीकार किया गया, संविधान के अंदर भी इसका जिक्र किया गया, कभी इसके स्वरूप में परिवर्तन नहीं किया गया। इससे पहले की तमाम आप अशोक स्तंभ के प्रतीक उठा करके देख लो, अगर आपको शेरों के चेहरे में कोई परिवर्तन मिल जाए तो आप मुझे बता दीजिए। सबसे बड़ी बात, आज चर्चा सिर्फ शेरों की हो रही है, लोगों ने सिर्फ इतना ही देखा। मैं इससे भी बड़ी बात बता रहा हूं आपको, सिर्फ शेरों के मुखों में बदलाव नहीं किया गया है। आप देखिए, उस अशोक चक्र के एक तरफ अश्व है, एक तरफ वृषभ है, वो दोनों बड़े शालीन हैं और एक शांति का प्रतीक है, एक श्वेत का प्रतीक है, और उन दोनों में करके एक अलग तरीके का मैसेज देने की कोशिश की जा रही है। शेर जो हैं, उन शेरों की अवस्था आप देखो जो पुराने अशोक स्तंभ में है, जिनकी चर्चा स्वयं महात्मा बुद्ध ने की, जिनकी चर्चा करते समय उन्होंने एक एक शेर का अलग अलग संकेत दिया, संदेश दिया, देश को ही नहीं, क्योंकि गौतम बुद्ध सिर्फ देश में ही नहीं पूजे जाते, भारत में ही नहीं पूजे जाते, उनकी आस्था के लोग, मानने वाले लोग पूरे देश में हैं और पूरे देश के, पूरे विश्व में हैं। और पूरे विश्व के लोग जब देखेंगे कि महात्मा बुद्ध के इतने बड़े संदेश को मतलब सारगर्भित करने वाले, इतने बड़े उनके संदेश को प्रदर्शित करने वाले, आज वो दर्शन की जगह प्रदर्शन के विषय जब बना दिए जाएं, चर्चा के विषय जब बना दिए जाएं, अपने आप में ये बहुत बड़ा सवाल होता है। दूसरी और चीज कि आज अशोक स्तंभ की जिस तरीके से उद्घाटन की प्रक्रिया को स्वयं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निभाया, सबसे बड़ा यही छल है। और यह छल क्यों है? क्योंकि मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से एक सवाल सीधे तौर पे पूछता हूं, बड़ी जिम्मेदारी के साथ पूछता हूं, यह पूछता हूं कि आप स्वयं जानकार हैं संविधान के, ये मैं जानता हूं, आप संसदीय प्रणाली के भी जानकार हैं, ये भी मैं जानता हूं, आप लोकतंत्र के प्रणाली के भी जानकार हैं, ये भी मैं जानता हूं। इन तीनों प्रणालियों में आप मुझे कहीं भी बता दीजिए कि राष्ट्र प्रतीक का, राष्ट्रीय चिन्ह का किसी भी जगह किसी स्तंभ का यदि उद्घाटन किया जाता है, उद्घाटन किस तरीके से होता है? क्या प्रधानमंत्री उद्घाटन करता है? प्रधानमंत्री यदि उद्घाटन करता है तो उसके साथ कौन-कौन लोग होते हैं, क्या नियम और कानून होते हैं? क्या आज आप सिर्फ अपनी फोटो खिंचवाने के लिए, अपने आप को चर्चा में लाने के लिए आपने उसके आकार को बदला सो तो बदला ही, आपने पूरी प्रक्रियाओं को ताक पर रख करके आपने लोकतंत्र को धूमिल करने का प्रयास किया। और ये राष्ट्रीय प्रतीक का जब अपमान होता है, चाहे वो राष्ट्रीय ध्वज हो, चाहे वो अशोक स्तंभ हो, जब इनका अपमान होता है, कहीं ना कहीं देश के लोग जो इस लोकतंत्र पर विश्वास रखते हैं, उनकी आत्मा आहत होती है, उनको कष्ट होता है, उनको दुख होता है।
लेकिन लेकिन आप बताइए, आपने, आप जिस तरीके से माने जाते हैं कि काशी के साथ काफ़ी लगाव रखते हैं, तो ऐसे में आपको पता होगा क्योंकि आरोप ये लगाया जा रहा है कि सारनाथ के अंदर जो अशोक स्तंभ है उसमें और बाकी जो यहाँ पर अशोक स्तंभ है उसमें काफ़ी ज़्यादा बदलाव किया गया है।
दुख
हालांकि भाजपा तो उससे बचाव कर रही है कि किसी तरीके का कोई परिवर्तन नहीं किया गया इसके अंदर।
देखिए, बचाव नहीं कर रही है। कोई तो यह कह रहा है कि जो लोग सवाल खड़ा कर रहे हैं उनके लिए तो शालीन शेर चाहिए थे ताकि उनको जन, जानवर बनाया जा सकता, पालतू जानवर। मुझे इतना बता दो, इससे पहले क्या भारतीय जनता पार्टी ने सात साल तक हमारे अशोक स्तंभ के ऊपर बने हुए शेरों को पालतू जानवर बनाकर रखा था? क्या तुम यह कहना चाहते हो कि बीते सत्तर सालों में उनको पालतू जानवर बनाकर रखा गया? अटल बिहारी वाजपेयी, नरसिम्हा राव जैसे लोग प्रधानमंत्री आए, क्या इन लोगों ने, जो लोकनायक जयप्रकाश नारायण जैसे लोग आए, चंद्रशेखर जैसे लोग आए, जो देश के नायक हैं, मसीहा हैं, देश के लोगों को संदेश देते हैं, आज भी उनका नाम लेता है तो लोगों को संदेश देते हैं वो, क्या इन लोगों ने उनको पालतू, आप सबका अपमान कर दोगे?
तो कहा यह जा रहा है ना कि सौम्य अगर शेर है तो दहाड़ेगा ही, सौम्य प्रवृत्ति में तो शोभा ही नहीं देता।
अरे मैं वो नहीं कह रहा हूं, शेर का काम है दहाड़ा दहाड़े, लेकिन इस अशोक स्तंभ पे जो चारों शेर हैं वो गौतम बुद्ध के संदेश के प्रतीक हैं। अगर इनकी मुद्राओं में कोई भी बदलाव होता है, पहली बात होना नहीं चाहिए, न ऐसा कहीं आपके संविधान में कोई नियम है, ना ही तो ऐसी लोकतांत्रिक प्रणाली में कोई प्रक्रिया ऐसी नहीं जहां आप चेंज कर सको। अगर हो तो बता दो आप, कहीं विधान हो, आप चेंज करते हो तो उनके संदेश बदल जाते हैं। या तो प्रधानमंत्री को आकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए और उनको यह कहा जाना चाहिए आज से यह अशोक स्तंभ नहीं है, अशोक का नाम हटाए और यह स्तंभ नरेंद्र मोदी स्तंभ है। आज से हमारे इन शेरों के मैं देता हूं इसके क्या संदेश होंगे। आक्रामकता का देना चाहते हैं, अग्रेशन का देना चाहते हैं, हिंसा का देना चाहते हैं, आकर के बताएं। आज से जो पीढ़ी आने आने वाली जो आएगी वो एक्सेप्ट कर लेगी उसको। मैं कोई सवाल नहीं खड़ा कर रहा हूं, लेकिन मैं सिर्फ हाथ जोड़ करके इतनी विनती कर रहा हूं कि ऐतिहासिक परंपरा में जिन तमाम ऐसे धर्मज्ञों ने, तमाम ऐसे जो प्रवर्तक आए हमारे यहां, जिन्होंने संदेश देने के लिए तमाम प्रतीक चिन्ह छोड़े बनाए, आप उनमें बदलाव क्यों कर रहे हैं?
लेकिन तर्क तो एंगल में दिया जा रहा है, कहा जा रहा है कि एंगल गलत लिया गया है। अगर तस्वीरें वायरल हो रही हैं या फिर फोटो जो देखी जा रही है उनका एंगल गलत है, क्योंकि जो अशोक स्तंभ का उद्घाटन किया गया है वो ज़मीन से पूरा 33 मीटर की ऊंचाई पर है और जो अगर सारनाथ में अशोक स्तंभ देखा जाए तो वो धरती पर है। तो ऐसे कैसे तर्क लगा सकते हैं कि उसमें परिवर्तन किया गया है या दहाड़ता हुआ शेर?
बड़ा सिंपल सा इसका जवाब है, मैंने करके देखा, मैं प्रैक्टिकल है हमारे पास। प्रैक्टिकल यह है कि दोनों जो तस्वीर हैं, आप उस शेर के दांत देखिए, मतलब आज इन्होंने सिर्फ अशोक स्तंभ को ही अग्रेशन नहीं बनाया है। आज के जो तथाकथित लोग हैं, जो तथाकथित धर्मावलंबी हैं, इनकी गाड़ियों पर आप देख लो, आज जय श्री राम की कैसी पिक्चर आपको मिलेगी, हनुमान जी की कैसी पिक्चर, बॉलीवुड ऐसा लगता है कि अभी जाकर के किसी पे वो अटैक कर देंगे। राम जी इतने शालीन थे, ऐसा लगता है जाकर के अभी किसी पे अटैक कर देंगे। परशुराम जी सिर्फ क्रोधी थे, उनको इतना क्रोधी बना दिया, इन्होंने एक चीज में बदलाव नहीं किया।
तो नए भारत की नई तस्वीर दिखाना चाहते।
नए भारत की नई तस्वीर यह है कि आप किसी को खा जाओगे, आप 24 घंटे इस मुद्रा में रहोगे कि सामने वाला देखे और डर जाए। यह है नए भारत की तस्वीर। ये सिर्फ राष्ट्रीय प्रतीक का ही अपमान नहीं है, बल्कि इसके साथ-साथ देश का भी अपमान है, और जो कि बहुत शर्मनाक है। ये किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। और मैं इतना तक कहता हूं कि आज इस चीज में जो भी बदलाव हुआ है, और वो तो शुक्र मनाओ, वो मूर्ति इतनी ऊंची थी, अगर वो मूर्ति छोटी होती तो जिस तरीके से प्रधानमंत्री भाव भंगिमा देकर के अपनी फोटो खिंचा रहे थे, प्रधानमंत्री की उससे वो जो फोटो आती है और उसकी नीचे आती, वो तो पहुंच नहीं सके, उनके वश में नहीं था ये अपने आप को लंबा करना। तो ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। प्रधानमंत्री जानते हैं मैंने क्या किया है, लेकिन हकीकत यही है, आज आपके पास वो सब कुछ मौजूद मौजूद है जिससे आप लोगों के मुंह बंद करा सकते हो, वो सब कुछ मौजूद है जिससे हर बात को आप गुमराह कर सकते हो, इसलिए आप कुछ भी कर गुजरने को तैयार हो। ठीक है, आपका समय है, कर लीजिए, लेकिन मैं एक बात बहुत ईमानदारी से कह देना चाहता हूं, जिम्मेवारी से, कि समय सबका आता है, और जब समय आता है तो आपको भी पता है कि राजा रंक और रंक को राजा बनने में देर नहीं लगती है।